लगता है कि बाकी सब चीजे ठीक लेकिन ये तो ठीक है योगी आदितिनाथ आज मुख्यमंत्री हैं लेकिन हमको व्यवस्था इसे बनानी बना के रखनी चाहिए चूकि अनंतकाल तक योगी आदितिनाथ जैसे ही मुख्यमंत्री रहेंगे इसकी गारंटी कोई नहीं दे सकत ठीक तो हम कानून में व्यवस्था इसे क्यों नहीं करें व्यवस्था में कहिए कानून में कहिए जिसको कुछ भी शर्द दीजिए कि अगर कृष्णानंद राई जैसी हत्या हो जाए जिसको 15 किलो मीटर तक सुना गया हो वहां अगर ये धूरतता मकारी बेहुदगी हो कि जी हमने भी नहीं देखा हमने भी नहीं देखा हो सारे पुलिस के आईजी डी आईजी एक कप्तान कलेक्टर सब हाँ जाड़ खड़े हो जाए तो उनको भी जेल भी जेल भेजने का प्रापधान अदालतों को करना चाहिए मैं अगर हाई कोट का जज़ू में मैं तो मानी नहीं सकता था कि सब लोगों ने आके कहीं दिया हमने नहीं सुना फिर पुलिस क्या कर रही थी पर तो लूड़ो खेल रही थी इसका मतलब मुक्तार के घर में जाके लूड़ो खेल नहीं होगी तो मुवदाबाद में ऐसा कैसे हो सकता है इतना हाहा कार बचा था और जशाब भी बड़े भले वित्ती थे उन्होंने बड़ी कारूनेक सा एक जज्ज्मेंट लिखा कि जी चाहता हो तो बहुत कुछ था लेकिन अब क्या करूँ जाही विद राखे राम ताही विद रही ये सेंस था उस जज्ज्मेंट का जैन साब ने भी देखा होगा बाकी सब लोगों ने भी देखा होगा ये नहीं होना चाहिए नहाय पालिका के पास नाखून और सोथारे लो Hm अरता सदारग लो कहीं वूर पालि या bit ie काम नहीं नहीं है कि çek आको न्याय दंड दिया है आपकी हाथ मेरा तमय न्याय दंड राजा के हाथ में राजा की हाथ में न्याय दंड और दूसरी बात में कहूंगा कि ठीक बात कहीं साब ने जब अतीक को सजा हुई तो मैंने किसी उत्तरपदेश के एक सेवा निवरत होगा मैं राजनी से सक्री राजनी से हट गए वो अब उनसे चर्चा हो रहे थी बड़े आदमी है तो मैंने उनसे कहा कि ये तो काम अच्छा हो गया कम सा कम बीजेपी के उस सरकार में तब उन्हों बीजेपी की भी सरकार होती तो ऐसा होता इसकी गारंटी न लो फिर उन्हें दो तिन पुरानी किस्से बताए उन्हों कहा हूँ ये योगी आदित्यनाथ की प्रतिवधता का नतीजा है कि ना सुननी ही नहीं दाएंबाएं भागने नहीं देना ना अधिकारी को ना किसी क करना है तो करना है यह बात ठीक है अच्छी बात है होना चाहिए परित्रानाए साधुनाम विनाशाय चादुश्कताम यह अवधेश राई जब मारा गया उसके बाद उस वकत कौन सी सरकार थी और उसके बाद भी सरकार है आई गई इसलिए मैं कराओ यह योगी आदेतनाथ का इंडिवीजूल कमिट्मेंट है जिसके कारण यह परिद्रिश्व बदला अन्य था तो तीन तीन लोग तो रही बुक्षी मंतरी भाजपा से भी कल्यान सुन्ग जी रहे आजनाच जी रहे राम परकाश गुपता रहे यह बड़ी चीज है यह होना चाहिए और राजा के साथ ऐसी ही प्रितिपधता की अपेक्षा दढ़ता की अपेक्षा जनता करती है मैं मानता हूँ अपराध का कारोबार पर्शेप्शन से चलता है मेरी बात से जैन साब भी सहमत होंगे और दोनों वकील साहबान भी सहमत हों वो पर्शेप्शन दोस्ते भूत कर दिया योगी जी ने जब जनता को यह पता लगता है कि जज्जमेंट जब सुन रहे थे वीडियो कांफेंसिंग से जोड़ा था मुक्तार तो वहां जज्जमेंट सुनते बैट गया जमीन में उस फिर पकर लिया हुना लिया क्या अब फिर लेट गए फिर पूरे शरीर पसीना पसीना हो गए तो फिर उनका बीपीपी चेक करके जिल अंदर भेजा गया तो जनता को लगता गया आप ठीक अब यह नहीं हो रहा यह नहीं चलना फिर देखता है कुरकुरे मांग रहे हैं करे कुरकुरे दिलबादो बिस्कुटी लोग जिप्शी के हुड पर बैट कर ऐर कारवाइन और LMG लेके जलूस निकालते थे वो बिश्कुट को पैकेट मांग रहे हैं यहां से सरकार के उकवाल की न्याय के उकवाल की अदालत के उकवाल की स्थापना यहां होती है बरना किसी जच साहब को ये सभभा कि कभी मिला क्या उत्तरपदेश की जमीन में विक्रम सिंग जी कभी नहीं मिला कि जिससे मुक्तार के कद के अपरादी ने विश्कुट के लिए गुहर लगाई हो कि भगवान का नाम लो कभी मिलने के जरूर सोच जच सोच नहीं सकते थे क्या है कि जरे कितने जच तो रिटायर हो गए जो मुक्तार और अथिक को अपनी अधालत में कभी नहीं देखे मुकद में होते हुए भी नहीं सोला साल में कुछ कई जच रिटायर हो गए अवदेश रायवाले मामले में मुक्तार और ने तो धर्शन ही नहीं दिये ये लोग दर्शन देने का मामला था इनका पेशियशी नहीं इनके लिए होती थी समझ लीजिए ये होता था कि प्रभू का प्रग्टेंग अधालत में वो परिश्थती थी उत्रपदेश में इसलिए मैंने आरंभ में कहा था कि उत्रपदेश में आज से 5-6 साल पहले आप किसी से पूछो जाके कि मुक्तार और अतिक को किसी मामले वो केते ना इन लोगों को सजा नहीं हो सकती छोटे लोगों को हो सकती लेकिन इनको नहीं हो सकती ये भाव तूटना जरूरी था इसी भाव ने लोकतंत्र को इनकी डियोड़ी पर बंधग बना दिया था, इसी भाव ने कानून व्यवस्था को इनकी डियोड़ी पर चाकर बना दिया था, अधिकारी इनकी चिलम भरने लगे थे क्या इस सच नहीं है, क्या थीक ने पुलिस वाले बंध कर लिये, उनको लपड़े आया, सखती नहीं की गई जिन सब, निवीदन किया गया कि परम पूजी अतिक जी पुलिस वालों को तो छोड़ दो, तुमको मेरी किसम, क्या, इस सच है, क्या गाजीपुर से जो लोग बावस्ता होंगे, वो जानते होंगे, कि मुखतार का घर मुखमदाबाद में, वहां कोई आदमी अगर ये लिखा आएक दी हमारा राशनकार बनना भलाना, जो भी काम हो, अच्छा बुरा जे सब यह, वहां से अधिकारी को भोन चला जाए, तो अधिकारी उस आदमी को ढूंता है, कि भाया आप कहां हो, हम आपका वो कागत दे जाए, गलत तो नहीं करना, यह समानांतर सरकारें चला रहे हैं, मैंने देखा है, यह नहीं होना चाहिए, फिर सामानी आदमी गरीबाद में कैसे जिएगा, और किसके भरोसे जिएगा, कानून की किताब का तब तक कोई बहुत मूले नहीं, जब तक उसके उपयोग करता इमानदार नहीं, लोग तंतर की किताब का भी तब तक क्या मूले समिधान का, बताइए, समिधान में तो सब कोई अच्छा लिखा है, उपयोग में किसको लाना है, इसलिए मैं कहूँगा योकि आदितनात की यह सबसे बड़ी उपलब्धी है सलक कितनी बनी कितनी नहीं बनी मैं उस भहस में नहीं जाना चाहता यह सबसे बड़ी उपलब्धी है जिसमें कम से कम समानी व्यक्षी को उत्रपधेश में यह भरोसा हुआ कि मुख्तार और अतिक को भी सजा हो सकती है, अधालत के कंठ में उतना सहसा आ गया कि इनको भी सजा सुनाई जा सकती है, अन्यता लोग मांगते थे कि इनको सजा नहीं सुनाई जा सकती है, किसी के पास ऐसा कंठी ही नहीं है, इनको कोई पकड़ के नहीं रख सकता, ठीक कहा योगी जी ने क्या मिठी में मिला देगी मिठी में मिला ही देना चाहिए को अर ये कानुन की मर्याधा के भीतर रहके इतने बड़े अपराध्यों को मिठी में मिला ना सच में बड़ी बात हो जाती है चुकि जब आप सरकार में होते हैं तो कानून भी आपके हाथ बांधता है उसके बाद भी ये रिजल्ट मिल रहा है उत्रपदेश को उत्रपदेश के बाकी दलों के जो राजनेता है जिन्होंने समय समय पर मुक्तार और अतीक जैसे लोगों का सानिद्ध हासिल किया अपनी राजनेतिक तागत के लिए उनको भी सबक लेना चाहिए लोगतंत्र की गंगा में इन जेसे लोगों का इस्थान नहीं होना चाहिए जाल डालिये ताकि लोगतंत्र की गंगा से में जो अपराधी आगे वो उसमें आए और उनको बाहर निकालकर खड़ा करिये ये बड़ा काम है जो उत्तरपदेश में हो रहा है वरना हम लोगों ने जिस उत्तरपदेश को देखा है जिया है वो बहुत खौफ़नाक था डरावना था बिहार में अभी एक में वीडियो देख रहा था शादी में दो लोग मोटर साइकल से पहुँचे फेरे लेती हुई बहु को उठाया दुलहन को मोटर साइकल में बीच में दबाया और चले गए ऐसी इस्थती उत्तरपदेश में भी थी ये लोग सत्ता के केंद्र थे आज वो इस्थती बदली है अपराधी जब कमजोर दिखे तो भले आदमी को साहस पैदा होता है और अपराधी जब यू करे तो भला आदमी डर जाता है यह सबसे बड़ी उपलब्धी है कि अतीक जहां जाना था वहां गए और मुकतार अंसारी जान गए कि अब जिन्दगी जितनी भी है मेरे पास जेल से बाहर नहीं आ सकते इसी जेल में जीवन भर रहना होगा बिस्कुट मिले तो भी और ना मिले तो भी